नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं अपना YouTube Channel remake edupath। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से एक स्पेशल चीज को देखेंगे और वो टॉपिक है भारतीय शिक्षा इतिहास की प्रमुख घटनाएं। ध्यान रखने की जरूरत है कि शिक्षा इतिहास की, भारतीय न राजनीतिक इतिहास न सामान्य इतिहास, हम शिक्षा के इतिहास में कौन-कौन सी घटनाएं क्रमवार घटित हुई हैं इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्रमवार भारतीय शिक्षा के इतिहास के प्रमुख घटनाओं। आइए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि भारतीय शिक्षा इतिहास की प्रमुख घटनाएं एवं समाज की शिक्षा विवाह व्यवस्था में परिवर्तन जो निम्नलिखित क्रम में घटित हुए। पहला, 1780 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कोलकाता मदरसा की स्थापना की गई। कब? 1780 में। और ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनी थी? 1600 ईस्वी में। यहां से शिक्षा, भारतीय शिक्षा इतिहास यूं समझे कि यहीं से शुरुआत हुई है। हमने 1780 में लिया और 1780 में कोलकाता मदरसा की स्थापना आपको की गई। क्लियर है? आइए देखते हैं 1791 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई, जो कालांतर में बाद में जाके बहुत बड़े शैक्षणिक संस्थान में बदल गया। बस इसको याद रखिए कि 1791 में बनारस में संस्कृत कॉलेज, 1780 में आपको कोलकाता मदरसा, मदरसा के बाद संस्कृत कॉलेज। उसके बाद आते हैं 1813। 1813 में एक आज्ञा पत्र के द्वारा शिक्षा में धन व्यय करने का निश्चय किया गया। एक आज्ञा पत्र आया और उसके माध्यम से शिक्षा पर समझे कि आपको उसको वित्त पोषित किया गया, उस पर धन व्यय करने के लिए निश्चय किया गया। आज भी बजट में देखा जाता है शिक्षा के लिए अलग फंड रखा जाता है। ये व्यवस्था लगभग आपको 1813 से शुरू हुई थी। उसके बाद देखते हैं 1835 में मैकाले का घोषणा पत्र आया था। ये बहुत प्रमुख है। 1835 में लॉर्ड मैकाले का घोषणा पत्र आया था। उसके बाद है ये अठारह सौ चौहत्तर, चौहत्तर में वुड डिस्पैच आया था। इसको इसी वुड के घोषणा पत्र को वुड डिस्पैच कहा जाता है। ये 1874 में आया था। मैकाले 1835 और 1874 में वुड घोषणा पत्र। उसके बाद देखते हैं अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, मुंबई और मद्रास में विश्वविद्यालय स्थापित हुए लॉर्ड कैनिंग के द्वारा, जो आपको अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय हुआ। तो ये उस समय आपको अठारह सौ सत्तावन में तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। आपको कौन? कलकत्ता, बंबई और मद्रास। ये कब? अठारह सौ सत्तावन में। चलिए आगे देखते हैं 1870 में।
1870 में बाल गंगाधर तिलक और उनके सहयोगियों द्वारा पूना में फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना की गई। ये बहुत महत्वपूर्ण कॉलेज है, इसलिए इसकी, इसका जिक्र किया गया। अगर आपने नहीं सुना है इसका मतलब बिल्कुल नहीं है कि ये फेमस नहीं है। 1870 में बाल गंगाधर तिलक उनके सहयोगियों द्वारा फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना की। बहुत महत्वपूर्ण, D.El.Ed इत्यादि में इससे प्रश्न आते हैं। अठारह में हंटर आयोग, दो प्रकार के हंटर आयोग हुए थे, एक आपका 1919 के करीब और ये अठारह सौ बिरासी। ये हंटर आयोग जो था ये शिक्षा से संबंधित था, ध्यान रखना है। अठारह सौ बिरासी। अठारह सौ छियासी में आर्य समाज द्वारा लाहौर में दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की गई। किसकी? दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की। कब? अठारह सौ छियासी में। और हुई कहाँ ये? लाहौर में। ये स्पेशल है कि आर्य समाज द्वारा लाहौर में दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना हुई। आज जो डीएवी है ना, वो भी वैसा ही है ना, विद्यालय है, दयानंद एंग्लो वैदिक है वो। आ, आगे देखते हैं अठारह सौ तिरानवे में काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना। क्या है ये? काशी नागरिक प्रचारिणी सभा। कब? आपको अठारह सौ तिरानवे में। अठारह सौ अंठानवे में काशी में श्रीमती एनी बेसेंट द्वारा सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की। बहुत महत्वपूर्ण, आप ध्यान रखिए, सारे के सारे छान के मैं लेके आया हूं। कौन से वर्ष में, प्रमुख वर्ष में कौन सी प्रमुख शैक्षणिक घटनाएं हुई है? अठारह सौ अंठानवे में काशी में एनी बेसेंट के द्वारा सेंट्रल हिंदू कॉलेज, ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न। अक्सर लोग जहां हिंदू कॉलेज का नाम देखता है और एनी बेसेंट का देखता है तो लोग अक्सर इसको आंसर नहीं मारते हैं, अगर जिसको याद नहीं होगा, क्योंकि एक आपको क्रिश्चियन के द्वारा एक हिंदू कॉलेज की स्थापना कैसे हो सकती है? लेकिन ऐसा है कि सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा अठारह सौ अंठानवे में किया गया था। अब आइए 1901 में लॉर्ड कर्जन ने शिमला में एक गुप्त शिक्षा सम्मेलन किया जिसमें एक सौ बावन प्रस्ताव स्वीकृत हुए। ये एक शिक्षा सम्मेलन था, गुप्त शिक्षा सम्मेलन था। कहाँ? शिमला में। वो कब? 1901 में। और किसके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। आइए 1902 में स्वामी श्रद्धानंद द्वारा हरिद्वार के पास कांगड़ी में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। कब हुई ये गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना? किसके द्वारा हुई? स्वामी श्रद्धानंद। ये अपने आप में एक प्रश्न, कई सारे प्रश्न हो गए। यानी हो सकता है गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना किसने की? तो स्वामी श्रद्धानंद ने की। कहाँ हुई? हरिद्वार में हुई। कब हुई? 1902 में हुई। तो 1902 में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना स्वामी आपको श्रद्धानंद के द्वारा हरिद्वार में की गई थी। आगे देखते हैं 1904। 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय कानून बना।
आपको इंडियन यूनिवर्सिटी लॉ बना। कब? 1904 में। 1904 में आपको इंडियन यूनिवर्सिटी लॉ बना। आगे देखते हैं 1905 में स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के बाद जब ये शुरू हुआ था उससे संदर्भ में है ये। 1905 में स्वदेशी आंदोलन के समय कलकत्ता में जातीय परिषद की स्थापना हुई। जातीय परिषद की स्थापना कहाँ हुई? कलकत्ता में। और किस, कौन से आंदोलन के दौरान? स्वदेशी आंदोलन के दौरान। और नेशनल कॉलेज स्थापित हुआ। नेशनल कॉलेज कहाँ स्थापित हुआ? कॉलेज में 1905 में, जिसके प्रथम प्राचार्य अरविंद घोष थे। और बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना भी 1905 में हुई थी। यानी नेशनल कॉलेज स्थापित हुआ आपको कलकत्ता में स्वदेशी आंदोलन के दौरान और उसके प्रथम प्राचार्य अरविंद घोष थे। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। अब सीधा आते उन्नीस सौ पांच से सीधा ग्यारह। उन्नीस सौ ग्यारह में गोपाल कृष्ण गोखले ने प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य करने का प्रयास किया, जो आज इक्कीस क में जो है आपको कहा गया है शिक्षा को मौलिक अधिकार बना के रखा गया है, तो आज इधर हुआ है। लेकिन इसकी, इसको कब प्रयास किया गया था, कितना पहले? आप देखिए गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा यह आपको 1911 में ही इसका प्रयास किया गया था। उसके बाद है 1916 में, 1916 में मदन मोहन मालवीय द्वारा काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की। बीएचयू, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, 1916, इसको बिल्कुल याद रखना है। सारे सारे इंपॉर्टेंट्स हैं, उसमें भी कुछ होते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यानी ध्यान रखना है। मदन मोहन मालवीय, भारत रत्न मदन मोहन मोहन मालवीय द्वारा, चूंकि भारत रत्न है ये, तो बीएचयू की स्थापना मदन मोहन मालवीय द्वारा 1916 में की गई। आइए देखते हैं 1937 में गांधीवादी विचारों पर आधारित बुनियादी शिक्षा योजना लागू। कब? 1937 में। और ये बुनियादी शिक्षा का कॉन्सेप्ट किनका था? महात्मा गांधी का। आइए आगे देखते हैं, सार्जेंट योजना लागू हुआ कब? 1945 में। कब लागू हुआ सार्जेंट योजना? 1945 में। क्लियर है? 1948 में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन हुआ। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। उन्नीस सौ इक्यावन में खड़गपुर में प्रथम आईआईटी की स्थापना हुई। महत्वपूर्ण प्रश्न, सबसे पहली आईआईटी कौन है? सबसे पहली आईआईटी खड़गपुर है। ध्यान रखिएगा, कई सारे प्रश्न बने। और कब सबसे पहला आईआईटी कब बना? उन्नीस सौ इक्यावन में। और पहला आईआईटी कौन सा है? खड़गपुर है, ध्यान रखना है। उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन हुआ।
बावन में कब माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन हुआ। उन्नीस सौ छप्पन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई, यूजीसी। ये कब? उन्नीस सौ छप्पन में, याद रखना है। इक्यावन में पहली आईआईटी, बावन में माध्यमिक शिक्षा आयोग, छप्पन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी की यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन बना। उसके बाद छप्पन में बना, बावन में नहीं, बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है। उन्नीस सौ अंठावन में दूसरा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मुंबई स्थापित होता। और प्रश्न अगर ज्यादा टिपिकल किया जाता है तो पूछा जाता है कि दूसरा आईआईटी कौन सा है, तो दूसरा आईआईटी कौन सा है? आपको मुंबई है। पहला कौन सा है? खड़गपुर है। इक्यावन में पहला, अंठावन में दूसरा, मुंबई में आईआईटी मुंबई। आइए देखते हैं उन्नीस सौ उनसठ में कानपुर और चेन्नई में क्रमशः तीसरा और चौथा आईआईटी बना। कब कब बना? अगर हम देखें उन्नीस सौ इक्यावन, आपको अंठावन और उनसठ, इक्यावन में खड़गपुर, अंठावन में मुंबई और उनसठ में कानपुर और चेन्नई तीसरा और चौथा बना। तीसरा कानपुर बना, चौथा चेन्नई बना। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। उन्नीस सौ इकसठ में प्रथम दो भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम अहमदाबाद और कोलकाता में स्थापित किए गए। कब? आपको उन्नीस सौ इकसठ में, ध्यान रखना है। दस साल पहले, दस साल पहले आईआईटी, दस साल बाद यानी इकसठ में आईआईएम। क्लियर है? चलिए उन्नीस सौ अड़सठ में बहुत महत्वपूर्ण प्राथमिक शिक्षा के लिए कोठारी शिक्षा आयोग की सिफारिशों के अनुसरण में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति अपनाई गई। यही है कोठारी आयोग जो गठित हुआ था चौसठ में, उसके बाद अड़सठ में उसकी सिफारिश को प्रथम शिक्षा नीति अपनाई गई। क्लियर है? उन्नीस सौ पचहत्तर में सीधा आते हैं अब। छह वर्ष तक के बच्चों के उचित विकास के लिए समेकित बाल विकास सेवा आरंभ की गई पचहत्तर में। आईसीडीएस जो है यहीं से कब से स्थापित? छह वर्ष तक के बच्चों के लिए ये पूछा जाता है। जो समेकित बाल विकास सेवा है कितने बच्चे के बच्चों तक चलते, जो आंगनबाड़ी व्यवस्था है ना छह वर्ष तक के लिए, उसके बाद छह वर्ष के बाद बच्चे विद्यालय में आ जाते हैं। अब उन्नीस सौ पचहत्तर में, में ही ये शुरू किया गया था। क्लियर है? आंगनबाड़ी वाला व्यवस्था जो है ये समेकित बाल विकास सेवा आरंभ उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ पचासी में संसद के अधिनियम द्वारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय की स्थापना हुई, यानी IGNOU, Indira Gandhi national open university. कब आया? उन्नीस सौ पचासी में संसद के अधिनियम के द्वारा इसको लागू किया गया। आगे देखते हैं उन्नीस सौ छियासी में, पहले उन्नीस सौ अड़सठ में शिक्षा कोठारी आयोग के अनुशंसा पर शिक्षा नीति आई, फिर उन्नीस सौ छियासी में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अपनाया गया। क्लियर है? इसको याद रखना है, अड़सठ फिर उसके बाद छियासी।
उन्नीस सौ सतासी में संसद के अधिनियम द्वारा सांविधिक निकाय के रूप में अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी। कब? उन्नीस सौ सतासी में। और उन्नीस सौ सतासी में ही राष्ट्रीय साक्षरता मिशन आरंभ हुआ। इसको ध्यान रखना है। ये राष्ट्रीय साक्षरता मिशन कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ सतासी में। सतासी में दो चीजें हुए, यानी ऑल इंडिया आपको टेक्निकल एजुकेशन काउंसिल स्थापित की गई, ठीक है, और उसके बाद उन्नीस सौ सतासी में ही राष्ट्रीय साक्षरता मिशन हुआ। उन्नीस सौ तिरानवे में संसद के अधिनियम द्वारा सांविधिक निकाय के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद स्थापित हुआ, ठीक है। नेशनल एजुकेशन काउंसिल आपको उन्नीस सौ तिरानवे में, आपको सतासी में क्या हुआ है, साक्षरता मिशन आया, तिरानवे में आपको राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई। उन्नीस सौ पंचानवे में प्राथमिक स्कूलों में केंद्रीय सहायता प्राप्त मध्यान्ह भोजन योजना आरंभ की गई। कब? बहुत महत्वपूर्ण, ये तो छपने वाला है प्रश्न, हो सकता है हूबहू छप जाए। उन्नीस सौ पंचानवे में प्राथमिक स्कूलों में केंद्रीय सहायता प्राप्त मध्यान्ह, हमेशा ध्यान रखिए एक से पांच प्राथमिक होता है और आपको एक से आठ जब होता है इसको प्रारंभिक कहा जाता है। ये प्राइमरी और एलिमेंट्री में अंतर होता है। एक उन्नीस सौ पंचानवे में आपको एमडीएम आपको आरंभ हुआ। 2001 में पूरे देश में गुना गुणवत्ता परक प्रारंभिक शिक्षा के सर्व सुलभीकरण हेतु सर्व शिक्षा अभियान आरंभ हुआ। कब? 2001 में। इसी में सर्व आपको शिक्षा अभियान जो है ऐसे से आपको कब शुरू हुआ? 2001 में। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। 2002 में मुफ्त, जिसे 1911 में जो गोपाल कृष्ण गोखले ने जो बात रखी थी, तो 2002 में मुफ्त एवं अनिवार्य सेवा को मौलिक अधिकार बनाने के लिए संविधान संशोधन हुआ और 21 क में इसको जगह दी गई। कब? 2002। ये प्रश्न छपा है, ये प्रश्न इस से संदर्भित कई सारे प्रश्न आ सकते हैं। उसके बाद है ये दो सौ, दो हजार एक, दो हजार आपको दो याद रखना है। एस एस ए 2001 में आया और मौलिक अधिकार बनाया गया 2002 में आपको शिक्षा। 2003 में 17 क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थानों में आपको जो क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज थे वो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थानों में परिवर्तित हुए। क्लियर है? 2004 में शिक्षा को समर्पित एडुसेट, प्रश्न पूछता है एडुसेट क्या है? ये शिक्षा को समर्पित एक उपग्रह है जिसे कब छोड़ा गया? 2004 में। आज बहुत सारी जो टेलीविजन पे शिक्षा के दूरदर्शन के चलते हैं सब इसी के माध्यम से ऑपरेट होते हैं। और एडुसेट, ये प्रश्न पूछा जाता है कि एडुसेट किस प्रकार का उपग्रह है, तो ये शिक्षा से संबंधित है और शिक्षा को समर्पित उपग्रह है। और छोड़ा कब गया? 2004 में।
2005 में संसद अधिनियम द्वारा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थान आयोग गठित हुआ। 2009 में भारतीय संसद द्वारा निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम यानी आरटीई लागू, जो पारित हुआ, लागू बाद में हुआ, लागू हो गया ये 2010 से 1 अप्रैल। क्लियर है? यानी यही लिखा हुआ है 2010 में शिक्षा का अधिकार का अधिनियम आपको लागू होके आपको पूरे देश में ये आपको व्यवहार में आ गया। दो हजार, 2009 में पारित हुआ, 2010 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू हो गया। ठीक है, किस लिए? निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा के लिए। क्लियर है? चलिए आज इस वीडियो में इतना ही। आपको अच्छा लगा होगा और आप बहुत सारे अलग-अलग सन से शिक्षा से संदर्भित चीजों को आपने देखा होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए टॉपिक के साथ, नए सूचना के साथ, नई चीजों के साथ। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर लगता है कि ये बेहतर चीज है तो लोगों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much. जय हिंद।